नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, एक बेसिक शिक्षा से संबंधित लेटेस्ट अपडेट मैं आपके लिए लेके आया हूं और बहुत ही गंभीर मामला है। साथियों, जब हम शिक्षक बनते हैं तो हम हमें अपने धर्म, अपनी जाति, इस सब चीज़ों को छोड़कर अपना धर्म सबसे पहले शिक्षक समझना चाहिए। लेकिन कुछ शिक्षक साथी जाति धर्म के फेर में पड़े रहते हैं। ऐसा ही एक शिक्षक साथी ने किया। उन्होंने व्हाट्सएप ग्रुप पर अभद्र टिप्पणी की किसी दूसरे धर्म और जाति के प्रति। साथियों, जब हम एक शिक्षक नियुक्त हो गए और शिक्षक होने के बाद अगर हम किसी दूसरी जाति या किसी धर्म से विद्वेष करेंगे तो हम क्या बच्चों को पढ़ाएंगे, क्योंकि हमारे यहाँ अलग-अलग जाति संप्रदाय के बच्चे आते हैं और हमारे लिए वो केवल बच्चे होते हैं। इसी तरह से अगर एक शिक्षक बन जाता है तो उसके लिए जितने भी साथ के शिक्षक हैं वे केवल शिक्षक हैं, ना वे किसी जाति से संबंधित हैं और ना किसी धर्म से संबंधित हैं। लेकिन एक शिक्षक साथी ने व्हाट्सएप ग्रुप में अभद्र टिप्पणी की, जिसके कारण उन्हें बेसिक शिक्षक को निलंबित कर दिया गया। काफ़ी गंभीर मामला है। आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि आखिर पूरा मामला क्या था, क्या उन्होंने टिप्पणी की थी, क्या उनकी टिप्पणी करना उचित था या बिल्कुल अनुचित था। ये सब हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो साथियों, व्हाट्सएप ग्रुप में ब्राह्मण समाज पर अभद्र पोस्ट करने वाले बेसिक शिक्षा शिक्षक निलंबित हो गए हैं। साथियों, हो सकता है हम किसी जाति संप्रदाय से संबंध रखते हों, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी दूसरी जाति और संप्रदाय का अपमान करें। और एक शिक्षक होने के बाद अगर आप ऐसा करते हैं तो ये और भी ज़्यादा गंभीर मामला हो जाता है, क्योंकि शिक्षक को बहुत ऊंचा दर्जा दिया जाता है। उनके लिए जाति धर्म के भेदभाव मिट जाने चाहिए, क्योंकि अलग-अलग तरह के बच्चे आते हैं। लेकिन ये मामला फिरोजाबाद से है। शिक्षकों के एक व्हाट्सएप ग्रुप पर देवी देवताओं और ब्राह्मण समाज पर अभद्र पोस्ट करने वाले शिक्षक को जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी ने सस्पेंड कर दिया है। शिक्षक ने विभाग द्वारा दिए गए नोटिस में गलती होना स्वीकार किया था। मामले में नारखी एबीएसए को जांच सौंपी गई है। व्हाट्सएप ग्रुप में ब्राह्मण समाज पर अभद्र पोस्ट करने वाले बेसिक शिक्षा निलंबित हो गई हैं। तहसील क्षेत्र के गांव नगला कलवा में तैनात सहायक अध्यापक ओम प्रकाश ने विगत 23 जुलाई को विभागीय व्हाट्सएप ग्रुप पर देवी देवताओं और ब्राह्मण समाज के लिए आपत्तिजनक पोस्ट डाली थी। साथियों, हम किसी हर कोई एक ग्रुप से जुड़ा हुआ है, अपने बीआरसी ग्रुप से हम सभी जुड़े हुए हैं, लेकिन पोस्ट को डालने से पहले हमें देख लेना चाहिए कि उस पोस्ट का क्या मतलब है, किसी की भावनाएं आहत तो नहीं हो रही हैं। मान लीजिए अगर हम देवी देवता को नहीं मानते तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी दूसरे को मानने वाले को भी अभद्र टिप्पणी करें या उनको ऐसा करने से मना करें। और किसी जाति धर्म पर इस तरह की टिप्पणी एक शिक्षक को बिल्कुल भी शोभित नहीं देती। मुझे तो इनका कृत्य बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। उस पोस्ट का शिक्षकों व ब्राह्मण समाज द्वारा विरोध किया गया था। इस पर विभाग ने उसे नोटिस देकर जवाब मांगा। शिक्षक ने विगत 29 जुलाई को जवाब में गलती को स्वीकारी थी। इस पर खंड शिक्षा अधिकारी राजकुमार ने अपनी जांच में शिक्षक के निलंबन की संस्तुति की। बीएसए अंजलि अग्रवाल ने शिक्षक को सस्पेंड कर दिया है। इसके साथ ही उसे टूंडला बीआरसी से संबद्ध कर दिया है। मामले की जांच खंड शिक्षा अधिकारी नारखी जितेंद्र कुमार को सौंपते हुए 15 दिन में जांच आख्या मांगी है। तो साथियों, मेरी नज़र में ये बिल्कुल गलत किया शिक्षक ने, क्योंकि जब शिक्षक हम बन जाते हैं तो हमारे जितने भी साथी हैं वो केवल शिक्षक हैं, उनका जाति धर्म संप्रदाय वो अलग है, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अगर हम एक जाति धर्म संप्रदाय को मानते हैं तो हमें दूसरे की जाति धर्म संप्रदाय का भी सम्मान करना चाहिए। लेकिन शिक्षक ने गलत किया। आपकी इस बारे में क्या राय है वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथियों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर तो ना करें, क्योंकि एक शिक्षक ने किया है, इससे शिक्षक की बदनामी होगी। शेयर चाहे आप करें ना करें वो आपको मर्जी है, लेकिन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि आपको विभाग से संबंधित informative video मिलती रहे। धन्यवाद।